भीम बैठे विधनवा लिखे अर्जी, भीम बैठे विधनवा। काहे की कलम कहन की स्याही, काहे की कलम कहन की स्याही। कहाँ बैठे लगाए अर्जी, भीम बैठे विधनवा लिखे अर्जी, भीम बैठे विधनवा। नमस्कार दोस्तों, द कविता शो के इस एपिसोड में आपका स्वागत है। भारत रत्न बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर की जयंती की आप सबको दिल से बहुत बहुत शुभकामनाएं और बधाइयाँ। आज का दिन हमारे लिए बहुत खास दिन होता है। बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ना होते तो शायद मैं आज यहाँ पर इतना धड़ल्ले से बैठकर बात ना कर रही होती। जो भी कुछ होता है देश में वो सब बाबा साहब की देन है। आ, बाबा साहब ने हमको रहने का, खाने का, घूमने फिरने का, हंसने का, बोलने का, शिक्षा का, हर तरह का अधिकार दे के गए हैं। आज पूरा देश इस चीज़ के लिए जश्न मना रहा है, लेकिन एक दुख की बात है कि बहुत सारे लोग हैं, आ, दुनिया की आधी से ज़्यादा आबादी ऐसी है जो बाबा साहब भीमराव अंबेडकर को नहीं मानती है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको बाबा साहब के बारे में कोई जानकारी नहीं है। इसको जानने के लिए हम अपने कैमरे के माध्यम से निकल पड़े। हमने लोगों की वो तस्वीरें, वो वीडियो अपने कैमरे में कैद किया है जिनको बाबा साहब के बारे में कॉमन जानकारी नहीं है।
आपने संविधान तो सुना ही होगा, संविधान है हमारे देश का, तो किसने लिखा है पता है आपको?
संविधान नहीं हमको नहीं पता।
डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर जी के बारे में जानती हैं?
नहीं हमको नहीं पता।
अंबेडकर जी के बारे में आप जानती हैं?
नहीं हम जानते।
बिजनेसमैन है।
अम्बेडकर जी बिजनेसमैन है, ये पढ़ाया है?
नहीं मतलब भूल गए हैं पहले पढ़ाए थे।
अच्छा, पहले
अभी ये सब नहीं पढ़ाए हैं।
नहीं पढ़ाया है।
छोटे बच्चों से लेकर के जो बच्चे इंटरमीडिएट कर चुके हैं उन तक को ये जानकारी नहीं है। आज का यूथ को अगर अपने संविधान के बारे में जानकारी नहीं है, वो इंसान जो इस विश्व के लिए कितने महत्वपूर्ण हैं, उनके बनाए हुए संविधान की वजह से आज सब लोग शिक्षा ग्रहण करते हैं, उनके बारे में आप नहीं जानते हैं। कितनी दुख की और कितनी शर्म की बात है।
अच्छा, चौदह अप्रैल अ, मनाया जाता है, क्यों मनाया जाता है?
चौदह अप्रैल की चौदह नम नम अरे नवंबर।
अपने देश में पहले धर्मवाद हावी था और जातिवाद हावी है। अब चुन चुन कर एक एक जाति का बंटवारा हो रहा है। शायद इस वजह से संविधान को कोई नहीं मानता है और ये जानते हुए कि संविधान ही इस देश का सब कुछ है। संविधान ना होता तो कानून ना होता, अधिकार ना होता, थाना, अदालत, सारी चीज़ें जो पूरा सिस्टम चलता है जिसकी वजह से आ, हम आगे बढ़ते हैं, उसके आधार पर हम जीते हैं, उसी को लोग नहीं मानते हैं। शायद ये इसी वजह से क्योंकि बाबा साहब भीमराव अंबेडकर एक दलित जाति के थे, उनका बनाया हुआ कानून है और दलित जाति के साथ में शुरू से उच्च मानी जाने वाली जाति के लोगों ने हिंसा किया है, अत्याचार किया, भेदभाव किया है और बाबा साहब के साथ में भी वही हुआ है। कितने संघर्षों के बाद, कितनी कठिनाइयों के बाद बाबा साहब ने दलितों को अधिकार दे करके गए हैं, शिक्षा का अधिकार, बोलने का अधिकार, हर तरह का अधिकार दे के गए हैं। और आज भी जब उनका जन्मदिन होता है, जब उनके लिए हम खुशियाँ मनाते हैं, तो सिर्फ ये जयंती दलितों के नाम से मनाई जाती है। ये समाज बोलता है कि अरे वो दलितों की है, वो बहुजन समाज पार्टी के लिए है, वो इसको मनाएंगे। मतलब उच्च मानी जाने वाली जाति के लोग इसको अपनी जयंती नहीं मानते हैं। उनको ये नहीं लगता कि ये देश के संविधान की जयंती है। बाबा साहब भीमराव अंबेडकर सबको बराबरी का दर्जा दे के गए हैं, तो वो इसमें ना तो ज़्यादा शामिल होते हैं। फेसबुक में, सोशल मीडिया में कहीं पर लोग उनके नाम की बधाइयाँ नहीं देते हैं। अगर मैं कहूँ कि कोई भी हिंदुओं का धार्मिक त्यौहार होता तो बढ़ चढ़ के सोशल मीडिया से जयंती में बधाइयों से, शुभकामनाओं से भर जाता, लेकिन इसमें नहीं होता। एक चीज़ जो सबसे महत्वपूर्ण मैं यहाँ पे बात करना चाहती हूँ, जो मुझे बहुत दिल से छू जाता है कि हम सब लोगों को या बच्चों को बचपन से हर चीज़ का ज्ञान दिया जाता है, घर से लेके स्कूली शिक्षा तक में। लेकिन बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के बारे में स्कूली किताबों में कहीं पर अलग से सब्जेक्ट नहीं है। अगर स्कूलों में सब्जेक्ट नहीं है तो अगर शिक्षक उनको पढ़ाएगा नहीं, उनके बारे में बताएगा नहीं, तो इसमें बच्चों की भी गलती नहीं, उनको कहाँ से इस बारे में ज्ञान हो। अब मैं पूछना चाहती हूँ कि क्यों सब्जेक्ट नहीं है बाबा साहब के बारे में? अगर आप धर्म के बारे में शुरू से पढ़ाना शुरू कर रहे हैं तो आप संविधान से इतना दूरी क्यों समाज को रखना चाहते, बच्चों को इतना दूरी क्यों रखना चाहते हैं? आपके अंदर क्या मंशा है?
I say leave aside all These considerations and make some attempt whereby those who are not prepared to come will come. Let us make it possible for them to come.
आगे आने वाले समय में जिस तरह का परिवर्तन हो रहा है, मुझे लगता है संविधान हर एक बच्चे को, हर एक इंसान को पढ़ना चाहिए, जानना चाहिए। संविधान के बारे में जागरूकता फैलानी चाहिए, कंपेन चलाना चाहिए। छोटे गांव से लेके बड़े गांव से लेके कस्बा, शहर, राज्य स्तर पर इसके लिए सरकार को और समाज को और जो भी संस्थाएं हैं आ, आ, या जो दलितों के हक अधिकार के लिए काम करते हैं, जो अपने आप को दलित नेता मानते हैं, उनको संविधान को लेकर के चर्चा करना चाहिए, कैंपेन चलाना चाहिए, ताकि सबको अपने हक अधिकार पता हो, संविधान के बारे में पता हो।
भारत रत्न बाबा साहेब।
भीमराव अंबेडकर की जो जीवनी है, जो उनकी कहानी है, जो उनके संघर्ष है, इन सब के बारे में सबको ज्ञान होना चाहिए। इससे हमें आगे की ज़िंदगी जीने का आधार मिलता है। हम कई बार बात करते हैं कि हमारे समाज को शिक्षित होना चाहिए, लेकिन बहुत सारे शिक्षित समाज के लोगों की मैं बात करती हूँ। मैं कई ऐसे विभागों में और सामाजिक का कार्यकर्ताओं के कार्यालय में जाती हूँ, मीडिया के कार्यालय में जाती हूँ, जहाँ पर मैं देखती हूँ कि उनके दीवालों में जो हमारे महापुरुष रहे हैं उनकी प्रतिमाएं उनके दीवालों में लगी मिली जाती हैं। लेकिन बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की कहीं पर आपको पोस्टर, फोटो या प्रतिमा नहीं मिलेगी। वो क्यों नहीं होती है? क्योंकि कहीं ना कहीं उनको लगता है कि अगर हम इनको लगाएंगे तो भी पूजनीय हो जाएंगे हमारे लिए, क्योंकि जितने भी प्रतिमाएं लगाई जाती हैं लोग उसमें सुबह पूजा करते हैं, अगरबत्ती जलाते हैं। तो इतना बड़ा भेदभाव जब एक पढ़े लिखे इंसान के, नौकरी पेशा वाले इंसान के अंदर है, तो जो समाज के लोग हैं, जो गांव के लोग हैं, आप उनके बारे में आप कैसे कह सकते हैं? तो मैं आप लोगों से जानना चाहती हूँ कि आप तो शिक्षित हैं, आपके अंदर क्यों ऐसी भावना है? आप बाबा साहब को क्यों वो जगह नहीं देना चाहते हैं?
बांदा के महाराणा प्रताप चौक का मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने उद्घाटन किया और उस जगह को बहुत अच्छे से सजाया गया।
और अगल बगल के दीवालों में महापुरुषों के वो चित्र बनाए गए हैं। मैं वहाँ से गुजर रही थी और मैं बड़े ध्यान से देख रही थी कि ये पब्लिक प्लेस है, यहाँ पर अगर सब चीज़ के आपने चित्र बनाए हैं, तो ये तो बनता है कि बाबा साहब का भी एक चित्र उसमें शामिल हो। जो अपने अंदर जिस तरह की भेदभाव की भावनाएं हैं, मुझे लगता है इसको झांकने की ज़रूरत है, पलट करके देखने की ज़रूरत है। और एक बात और, जिस तरह से आ, उनकी मूर्ति को तोड़ते हैं, उनका परिहास उड़ाते हैं, उनका मजाक उड़ाते हैं, कई सारी फ़ोटो वीडियो जिस तरह से वायरल हुई हैं अभी बीच में, यह बहुत घिनौना काम है। प्लीज़ आप इसको मत करिए। और, और आप जितना से आ, आ, तो आप जितना अपने बच्चों को अपने घर में शुरुआत से आप बोलिए कि सब लोग संविधान पढ़ें, सब लोग जानें, बाबा साहब के संघर्ष को जानें। तो बस इसीलिए मैं यहाँ पर आज के दिन चर्चा करने के लिए आई हूँ, क्योंकि आज का दिन बहुत महत्वपूर्ण दिन है। तो आप सब लोग जानिए और पढ़िए और समझिए। तो इस बार के एपिसोड में इतना ही। अगर आपके अंदर कोई संविधान को लेकर के विचार है, आप अपने विचार मेरे साथ में बांटना चाहते हैं, कहना चाहते हैं, तो आप ज़रूर से कहिए। अगर मेरा शो आपको पसंद आया हो तो अपने दोस्तों के साथ में, अपने पड़ोसियों के साथ में आप ज़रूर से शेयर करिए। और हाँ, एक बात और दोस्तों, khabar Lahariya चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से करिए, हमको आप फॉलो करते रहिए। जो हमारा वेबसाइट है khabar lahariya dot O R G, वहाँ पर आप जा कर के हमारे लेख पढ़ सकते हैं। यूट्यूब चैनल में हर तरह की खबरें देख सकते हैं। हम फेसबुक में हैं, हम इंस्टाग्राम में हैं, हम ट्विटर में हैं, तो आप हर जगह हमको फॉलो करिए और ज़मीनी स्तर से जुड़ी हुई सच्ची खबरों को देखिए। तो दोस्तों नमस्कार, जय भीम, नमो बुद्धाय। और अगले एपिसोड में फिर मिलती हूँ कुछ करारी बातों के साथ में। Thank you.
Khabar Lahariya, आपकी खबर, आपकी भाषा।